हेलो फ्रेंड्स, मैं शालिनी और आपका मेरे यूट्यूब चैनल shalini jain में बहुत बहुत स्वागत है।
राजस्थान में होली और Sheetla Ashtami पर कई तरह से पुए बनाकर खाए जाते हैं। फ्रेंड्स, पूजा के लिए मीठे गुलगुले यानी पकौड़े वाले जो पुए होते हैं, खाने के लिए पतले वाले पुए खाए जाते हैं। ये पुए भी कई तरीके होते हैं, चाशनी वाले, पतले पुए, गुड़ के पुए, इस तरीके से। आज हम गुड़ के पतले वाले पुए बनाकर तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, गुड़ का जो टेस्ट होता है अपने आप में काफ़ी बढ़िया होता है, इसका काफ़ी बढ़िया फ्लेवर होता है। तो आज हम गुड़ के पुए बनाएँगे, इसके लिए अलग से चाशनी बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो 300 ग्राम गुड़ ले लीजिए, उसमें गर्म पानी डाल दीजिए और इसे अच्छी तरीके से घुला लीजिए। गर्म पानी की वजह से गुड़ जल्दी से घुल जाता है। तो अब इसमें डाल देंगे दो कप gehun ka ata. इतने आटे से छः सदस्यों के लिए पुए बनाकर तैयार करेंगे। सबसे पहले इसे अच्छी तरह से मिक्स करें और मिक्स करने के बाद दो से तीन मिनट फेंटना है। इस तरह फेंटने से जो गेहूँ के आटे का एक लेस होता है वो ख़त्म हो जाता है और इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की होनी चाहिए। तो अभी हम फटाफट से पुए बनाना स्टार्ट नहीं करेंगे, इसे कुछ देर के लिए रखा रहने देंगे, लगभग दो से तीन घंटे। दो से तीन घंटे बाद घोल काफ़ी गाढ़ा हो गया है तो अब इसमें पौन कप दूध डाल दीजिए। रूम टेम्परेचर का दूध है, थोड़ा-थोड़ा करके डालें और इसे अच्छे से मिक्स करते जाएं। अब डाल दीजिए इलायची पाउडर, मिक्स करें। फ्रेंड्स, पुए बनाने के लिए जो घोल होता है बिल्कुल पोरिंग कंसिस्टेंसी का होता है। यदि आपको गुलगुले बनाने हैं मीठे, उसका घोल गाढ़ा होता है, लेकिन पुए बनाने के लिए हमें पतला घोल चाहिए होता है। अब इस तरीके का बर्तन ले लीजिए, इसे तई बोलते हैं, लोहे की तई आती है ये मार्केट में। यदि ये नहीं है आपके पास तो आप कोई भी फ्लैट सरफेस एरिया का बर्तन ले सकते हैं, जैसे इस तरीके की कढ़ाई इस्तेमाल करते हैं, कर सकते हैं। मतलब गहरा या उथला तली का बर्तन ना लें, पुए उसमें बनकर तैयार नहीं होंगे। अब जिस भी बर्तन में आप पुए बना रहे हैं उसमें थोड़ी मात्रा में घी डालें, फिर उसके बाद जब घी गर्म हो जाए तो थोड़ा सा घोल डाल दीजिए। मैंने इसमें घोल डाल दिया है। देखिए धीरे धीरे घोल फैलता जा रहा है। मैंने बिल्कुल पोरिंग कंसिस्टेंसी का घोल रखा था, किनारियाँ सिक गई हैं। आँच को मैंने मध्यम रखा है। जब आपको लगे किनारियाँ सिक गई हैं उसके बाद इसे पलट दीजिए। पलटने के लिए दो चम्मच का इस्तेमाल कीजिए, नहीं तो जो पुए का बीच का घोल है वो आपकी ओर उछड़ जाएगा। अब इसे थोड़ा सा सेकेंगे। शुरू में तो गैस को थोड़ा सा तेज़ रखिएगा, बाद में बिल्कुल स्लो कर दीजिएगा। जब नीचे से सिक जाए उसके बाद पुए को निकाल लें। इन्हें सेकने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। ये देखिए pua सिक कर तैयार हो गया है। तो अभी थोड़ा सा कच्चा और है तो दोबारा से मैंने इसे पलट दिया है। और ये लीजिए, कुछ ही सेकंड में pua सिक कर तैयार हो जाता है। पुए को थोड़ा सा टेढ़ा कर लें, जितना एक्स्ट्रा घी है वो निकल जाएगा। पुए हमेशा घी में ही सेके जाते हैं, तो इसलिए आप घी में ही सेकना। काफ़ी बढ़िया पुए बनकर तैयार हो रहे हैं। किनारियों में देखिए आपको छेद दिखाई दे रहा है, इस छेद का ही मतलब है कि पुए काफ़ी बढ़िया बनेंगे। जो हमारा घोल है बिल्कुल पोरिंग कंसिस्टेंसी का है। थोड़ा भी घोल गाढ़ा होगा तो पुए फैले फैले नहीं बनेंगे, पकौड़े की तरह बनेंगे।
तो मैंने यहाँ पर देखिए दूसरा भी बनाकर दिखाया आपको। तो ये पुआ भी हमारा सिक कर तैयार हो गया है और नया जब भी आप पुआ बनाएं तो एक के ऊपर एक रख दें। देखिए कितने बढ़िया, कितने नरम पुए बनकर तैयार हुए हैं, काफ़ी बढ़िया पुए बने हैं। आप चाहें तो इनका आकार भी बड़ा कर सकते हैं, मतलब ज़्यादा घोल डाल दीजिए तो बड़े पुए बनकर तैयार होंगे। ये छोटे साइज़ के पुए हैं, मैंने बड़े साइज़ के भी बना के तैयार किए हैं। देखिए कितने बढ़िया बने हैं, सारे पुए हमारे सॉफ्ट बनकर तैयार हुए हैं। राजस्थान में पुए के साथ खीर, आलू की सब्जी और एक सूखी मिक्सचर सब्जी होती है जिसके साथ ये पुए बनाकर खाए जाते हैं। फ्रेंड्स, काफ़ी टेस्टी लगते हैं। गुड़ के जो पुए होते हैं बहुत ही टेस्टी लगते हैं क्योंकि जो गुड़ का फ्लेवर होता है वो बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। अब इसके ऊपर मैंने थोड़ी सी बादाम की कतरन और थोड़ी सी पिस्ते की कतरन डाल दी है जो देखने में काफ़ी अच्छी लगेगी। तो फ्रेंड्स, हमारे पुए बनकर तैयार हैं, बहुत ही बढ़िया पुए बनकर तैयार होते हैं। आप ज़रूर से बना के ट्राई कीजिएगा। यदि आपको चाशनी वाले पुए पसंद है तो उसकी recipe भी मैं अपने यूट्यूब चैनल पर शेयर कर चुकी हूँ, आप वहाँ पर देख सकते हैं। मालपुए की recipe भी मैंने शेयर की हुई है। तो फ्रेंड्स, यदि आपको आज की recipe पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मेरे यूट्यूब चैनल shalini jain को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और इन्हें एक बार ज़रूर बना के देखना, बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं, काफ़ी देर तक मुलायम भी बने रहते हैं। यदि आप इन्हें एक के ऊपर एक रखेंगे, किसी बर्तन में बंद करके रखेंगे तो काफ़ी देर तक ये सॉफ्ट बने रहते हैं। फ्रेंड्स, इसी तरह नई recipe में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए thank you, bye bye.